ने शुरुआत कहाँ से किया था? आ, लास्ट क्लास में जो हम लोगों ने देखा था वो क्या देखा था? टॉपिक लिखा था मिलिट्री कैंपेन। क्या देखा था? Military campaigns. और मिलिट्री कैंपेन से पहले हम लोगों ने लिखा था कि Akbar के Akbar के सुल्तान बनने से पहले या Akbar के सुल्तान बनने के टाइम इंडिया, यानी यूँ कहिए कि हाँ, यूँ कहिए कि इंडिया आ, इंडिया की पोजीशनिंग कहाँ पर कौन सा साम्राज्य था, कौन किससे अलग हो चुका था, या Akbar के सिंहासन पर बैठते, Akbar के सुल्तान बनते ही Akbar के कंट्रोल में क्या था और Akbar के कंट्रोल से बाहर क्या था, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर रखी है। जैसे बंगाल इंडिपेंडेंट था, उड़ीसा, मालवा, गुजरात, आ, क्या कहते हैं, गोंडवाना, विंध्य और साउथ ऑफ विंध्या तो बिल्कुल कुछ था ही नहीं इन लोगों के पास, ठीक है। और उधर गोवा, दमन दीव में पोर्टुगीज भी आ चुके थे। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि Akbar के टाइम पर यूरोपियंस का भी आगमन हो चुका था और इधर अलग अलग छोटे छोटे कई साम्राज्य बन चुके थे। तो Akbar के सुल्तान बनते ही, Akbar सुल्तान बना 1555 में ना। Akbar का टाइम पीरियड क्या लिखा हम लोगों ने, 1556 कह लीजिए, 1556 से लेकर 1605। तो जब Akbar सुल्तान बना उसी टाइम जो फर्स्ट क्या कहते हैं बैटल हुआ वो था, आप लिखो यहां से, second battle, second battle of Panipat 1556। और अगर एग्जैक्ट डेट डालना चाहते हो तो वो है नवंबर 1556। लेकिन आपको क्या याद रखना है, second battle of Panipat 1556। अब 1556 में जो सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ उस वक्त क्या था, Akbar सुल्तान तो था बट एक्चुअल पावर किसके हाथ में थी, वो पावर थी एक्चुअल पावर बैरम खां के हाथ में। लेकिन सुल्तान कौन है, सुल्तान तो है Akbar. तो इसलिए हम लोग Akbar के में इसको काउंट करते हैं। पर Akbar तो भी तेरह साल का बच्चा है तो, और हमने पढ़ा है कि फिफ्टीन सिक्सटी, पंद्रह सौ साठ में जाकर Akbar क्या करता है, पूरी पावर अपने हाथ में लेता है। उससे पहले तो चार साल Akbar बैरम खां के कंट्रोल में ही रहता है, अंडर में, ठीक है। तो यहां पर सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत, तो लिखिएगा second battle of Panipat took place on on five fifth November. कब है इसको? फाइव नवंबर फिफ्टीन फिफ्टी सिक्स। देखिए ये जो चीजें हैं ना, एग्जैक्ट डेट आपको याद नहीं रखना है, लेकिन थोड़ा सा एक आइडिया रखना है। होता क्या है कि कई बार बहुत ट्रिकी क्वेश्चन बनाने के चक्कर में UPSC या पीसीएस में, चाहे बिहार पीसीएस हो, चाहे यूपी पीसीएस हो या एमपी पीसीएस हो या UPSC हो, ये लोग क्या करते हैं, थोड़ा बहुत ज़्यादा ट्रिकी बनाने के चक के, के लिए क्या करते हैं कि एक ही साल में हुए जो घटनाएं हैं उनको क्या करते हैं, कह देते हैं क्रम वाइज लगा दीजिए। तो अगर आपने 1556 याद रखा है और 1556 Akbar का सुल्तान बनना भी याद रखना है और 1556 में कोई और घटना भी लिख दी जाए, तो यहाँ तो आप आ जाओगे समझ में कि चलो भाई Akbar सुल्तान बना, उसके बाद बैटल ऑफ पानीपत हुआ, ये आपको याद रखना है। और अगर कोई और घटना है, मान लीजिए अब नवंबर में है, कोई घटना दिसंबर 1556 में होती है, तो आपको क्या हो जाएगा कि हाँ इसके बाद ये है। तो बस थोड़ा सा ये आपको ये याद रखना होता है, एक आइडिया लेके कौन सी घटना कब हुई, तो वो सीरियल नंबर आपका याद रहता है। क्या रहता है? सीरियल नंबर याद रहता है कि कौन पहले हुआ कौन बाद में हुआ। अभी तो मान लीजिए कि एंशिएंट और मेडुअल History में इतना नहीं आ, मतलब बहुत जल्दी जल्दी इतनी घटनाएं नहीं घटती हैं, लेकिन जब मॉडर्न History में आप आओगे ना तो एक महीने दो महीने के अंतराल पे ही आपको, इंटरवल पे ही कई घटनाएं आपको मिलेंगी। एक ही साल में आपको कई चीज़ें याद हो जाए रख, रखनी पड़ेंगी। जैसे कहीं पर आदिवासी विद्रोह हो रहा है, तो कहीं पर आ, कुछ और कांड हो रहा है, तो कहीं पर आ, कोई और दूसरे बंगाल में कोई रिबेलियन हो गया, तो उसी साल चेन्नई में कहीं रिबेलियन हो गया, साउथ इंडिया में। तो ये आपको डेट इस तरह से आपको थोड़ा सा आपको मॉडर्न History में करना पड़ेगा। यहाँ इक्का दुक्का है जिसको ट्रिकी बनाने के लिए इंपॉर्टेंट घटनाओं का ऐसे डेट याद रखने पड़ते हैं। पर आपको बस इतना है, नवंबर 1556 बहुत नज़दीक नहीं पूछेगा कि पाँच नंबर को क्या होता, छः नवंबर को क्या होता, ऐसा नहीं पूछेगा। लेकिन हाँ ये थोड़ा सा याद रखिए कि नवंबर फिफ्टीन सिक्स में हुआ था। तो आ, हुआ। अब इसमें कौन किसके तरफ था तो लिखिएगा, लिखिएगा, देखिए Mughal forces, Mughal forces of Akbar, भाई Akbar सुल्तान है तो उसकी फोर्स हो गई, of Akbar led by Bairam Khan. तो मुगल्स के अपोजिट में होता तो मुगल्स के तरफ से कौन था? बैरम खां। कौन था? बैरम खां। वर्सेज, इस तरह से करके लिखिए वर्सेज। अपोजिट साइड में कौन था? तो वो था आर्मी ऑफ हेमू विक्रमादित्य। अब देखिए यहां सुल्तान Akbar है और उसकी आर्मी को लीड कौन कर रहा है? बैरम खां। यहां पर आर्मी को लीड कौन कर रहा है? हेमू विक्रमादित्य। पर एक्चुअल में यह भी सुल्तान नहीं है, हेमू विक्रमादित्य जो है ये भी सुल्तान नहीं है। ये क्या है? हेमू विक्रमादित्य के बारे में लिखिए, he was wazir of Muhammad Shah Adil, Muhammad Shah Adil. और ये कहाँ का सुल्तान है? ऑफ बंगाल। तो यहाँ ये सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत ऐसा बैटल है जिसमें दोनों सेनाओं के सुल्तान ने पार्टिसिपेट नहीं किया है।
ठीक है ना। यहाँ आपको क्या याद रखना है, यहाँ ना ही पहला तो आपको ये पॉइंट याद रखना है कि ये मुगल और मुगल और बंगाल के सुल्तान के बीच में की आर्मी का युद्ध है, यानी कि मुगल्स और बंगाल के बीच का युद्ध है। दूसरा बात आपको याद रखना है कि मुगल्स आर्मी को कौन लीड कर रहा है, बैरम खां, और बंगाल की आर्मी को कौन लीड कर रहा है, हेमू विक्रमादित्य। और ये दोनों के दोनों, चाहे बैरम खां हुआ चाहे हेमू हुआ, दोनों सुल्तान नहीं है। दोनों क्या है, मोस्ट पावरफुल पर्सन अपने कोर्ट के या उस किंगडम के हैं, क्योंकि हेमू विक्रमादित्य वजीर है तो क्या हुआ, सुल्तान के बाद इसी का नंबर आया, और इधर तो Akbar कुछ अभी जानता ही नहीं है, तो बैरम खां, तो दोनों अपने अपने राज्य के मेन थे और इन्हीं दोनों के बीच में युद्ध हुआ। तो वार का नतीजा क्या निकला, Mughal army won, the Mughal army won, यानी कि मुगल सेना जीत गई। ठीक है, अब हुआ क्या, बैरम खान ने ये सब क्यों किया, क्योंकि जो मोहम्मद शाह अब आदिल था, ये ये मोहम्मद शाह आदिल बहुत तेजी से अपने आप को बढ़ा रहा था, और बैरम खां एक बढ़िया कमांडर था। उसको तुरंत लग गया कि अगर हम इसको नहीं कंट्रोल किए तो ये मुगल के लिए बहुत बड़ा थ्रेट बन जाएगा, क्योंकि जितना मुगल का अंपायर था ना, उससे बड़ा इसके पास बंगाल का अंपायर था। और दूसरी बात, मुगल्स के अंपायर में अभी उतनी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी नहीं थी जितना बंगाल के, क्योंकि इनके पास तो सी कोर्स भी था ना, सी पोर्ट, बंगाल के पास सी पोर्ट, इनके पास व्यापार अच्छा था, इनके पास गंगा और यम, गंगा का क्या कहते हैं फर्टाइल प्लेन था, तो खेती भी अच्छी थी। और शेर शाह सूरी ने जो सिस्टम बना कर गया था उस सिस्टम को इनको बहुत फायदा मिल रहा था। ठीक है, तो इन सब चीज़ों से क्या हुआ कि ये बहुत तेजी से अपने आप को बढ़ा रहे थे और अगला इनका टारगेट मुगल ही थे, लेकिन बैरम खां इसको भाप गया और बैरम खां ने तुरंत ये वॉर डिक्लेयर कर दिया, यानी कि बंगाल के ऊपर अटैक किया, या यूं कहे कि इन्होंने मुगल्स के ऊपर अटैक किया, बंगाल ने मुगल्स के ऊपर अटैक किया, और उसका नतीजा ये हुआ कि इनको हारना पड़ा। और हारने के बाद क्या हुआ, तो लिखिएगा इस वॉर का रिजल्ट क्या कहा जा सकता है, इससे हम क्या कह सकते हैं, लिखिएगा second battle Second battle of Panipat marked the real beginning of of Mughal Empire in India. और लिख सकते हैं कि beginning of the Mughal Empire, और, और इसी को कह सकते हैं real expansion, real expansion began. Mughal empire का रियल एक्सपेंशन यहां से शुरू होता है। कहां से? Akbar के टाइम से, सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत। देखिए, ये नहीं कहा जा सकता कि Babur ने कुछ नहीं किया, Humayun ने कुछ नहीं किया। Babur ने भी अपने लेवल पर भाई उतने चार साल चार युद्ध लड़ा, चारों जीता, बहुत बड़ा अंपायर अपने साथ में किया। लेकिन Humayun उसको खो दिया, और Humayun खो दिया तो फिर Humayun ने गेन तो किया, लेकिन Humayun के गेन करने के, के टाइम पर जो Mughal Empire इसके हाथ में आया वो बहुत छोटा सा था, उसकी कोई वैल्यू इतनी बड़ी नहीं थी। लेकिन जब अब बंगाल का सम, के राजा को हराना, तो बंगाल के राजा मतलब बहुत बड़ा एरिया अल्टीमेटली आपके साथ आकर गिर गया। अगर आप एक इमेजिनेशन करो, ये नॉर्थ इंडिया को अगर मानो तो Mughal Empire इतना बड़ा, ये क्या है? ये है Mughal Empire जो Akbar को मिला, और बंगाल इतना बड़ा, ये बंगाल है। अब अगर इसने इसको हरा दिया, ये हुआ वॉर, और मुगल्स ये जीत गया, तो अल्टीमेटली अब क्या होगा? अब देखिए, अब Mughal Empire कहाँ से पहुंचा, ये हो गया Mughal Empire, ये ब्लू वाला, अब ये Mughal Empire है। तो एक्चुअल में अगर देखा जाए तो इतना बड़ा एक ही युद्ध से Mughal Empire इतना बड़े एरिया को जीत लिया, अपने से बड़े एरिया को मुगल्स ने अपने में मिला लिया। अब उसका नतीजा क्या हुआ? उसका नतीजा ये हुआ कि बहुत बड़ा एरिया अचानक में मुगल्स की झोली में आकर गिर गया एक युद्ध से, और Mughal Empire फिर इतना स्ट्रांग हो गया कि फिर उसको कहना ही क्या।
ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा। तो यहाँ एक लाइन और लिख लीजिए, लिखना ही है तो एक लाइन और लिख लीजिए यहीं पर मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट में ही, सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत में लिखिएगा, Mughals occupied Delhi once again, once again and soon after Agra was also captured. तो बंगाल इतना बड़ा हो चुका था कि दिल्ली और आगरा भी इनसे छीना जा चुका था, यानी कि इनके हाथ में नहीं था। जब Humayun जीता तो अभी तो वो पंजाब से ही तो इधर आ की तरफ आ रहा था और सूर अंपायर को हराया था। तो दिल्ली और आगरा तक कौन पहुँच चुके थे? बंगाल वाले पहुँच चुके थे उस वक्त तक। तो इसीलिए इसने कहा कि जब हरियाणा वाले एरिया में बैटल ऑफ पानीपत हुआ तब जाकर असल में Mughal Empire दोबारा कहिए तो दिल्ली या आगरा में आकर स्टैब्लिश हुआ। और फिर यही तो फिर लाल किले का निर्माण करेगा, कंस्ट्रक्शन होगा दिल आगरा में पहला लाल किला। दिल्ली और लाल किला तो दूसरा है ना, वो तो दूसरा है। मेन लाल किला पहला और सबसे बड़ा जो है वो आगरा में ही है, जो एक्चुअल में मुगल्स की राजधानी हुआ करती थी। ये लाल किला तो आप शेर शाह, अरे शाहजहां के टाइम का है कि शाहजहां ने दिल्ली में लाल किला बनवाया, फिर वहां उसको राजधानी बनवा लिया। नहीं तो उससे पहले जो कुछ था Mughal Empire, Akbar, Babur भी था, Humayun भी था, Akbar था और जहांगीर, ये सब तो आगरा में रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ तक नोट डाउन कर लिया तो इसको रब करो, सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत। तो अब एक दो छोटे छोटे ऐसी चीजें हैं जिनको हम लोग जान लें। सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत के बाद कुछ दिनों तक Akbar को छोटी छोटी चीजों को से करके निपटना पड़ा। तो पहला, और ये सब बैरम खां के टाइम में ही हो रहा है, तो पहला लिखिएगा इन मई 1561, इन मई 1561 लिखिए सिकंदर शाह सूरी, सिकंदर शाह सूरी प्रेटेंडेड या pretender to the Delhi throne was compelled to surrender and was assigned, assigned a jagir, assigned a jagir in Bihar only to be expelled there from soon after. ये जो पॉइंट मैंने लिखा है इसको इस तरह समझिए, सिकंदर शाह सूरी कौन है? सूर अंपायर का वंशज है। तो सूर अंपायर का वंशज है और सूर अंपायर का ही राज चल रहा था जिसको Humayun ने हराया। तो Akbar को जब दिल्ली आना है या आगरा आना है तो सूर अंपायर वाला पहले क्या करेगा, वो क्लेम करने की कोशिश किया। बंगाल से से जीतने के बाद जब ये दिल्ली आया तो सिकंदर शाह सूरी ने खुद को दिल्ली में इस्टेब्लिश करने की कोशिश की। Akbar ने तुरंत उसको हराया और हरा मतलब Akbar क्या कहिए, बैरम खान ने हराया और उसको सरेंडर करवा दिया। छोटा सा युद्ध था, कॉन्फ्लिक्ट बहुत बड़ा नहीं था, ठीक है, इसलिए इसका कोई नाम नहीं दिया गया। तो अब यहां से क्या हुआ कि उसको हरा दिया, लेकिन उसकी हत्या नहीं की। उसको क्या किया, सॉरी यहाँ पर 1561 मत लिखिए, यहाँ पर आप लिखिए 1557, वही तो कह रहा 61 कैसे, यहाँ लिखिए 1557, अभी बैरम खां ही चल रहा है ना, हाँ सॉरी, यहाँ थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिए डेट का, डेट का क्या, ईयर का, 1557, 1556 सेकंड, वो गलती मिस्टेक से लिख दिया था मैंने 61। तो 1556 में सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, 1557 में सिकंदर शाह को जो खुद को दिल्ली का सुल्तान बनाने की कोशिश कर रहा था उसको क्या किया गया, वहां से हटाया और बिहार में एक जागीर दे दी। अब जागीर कुछ इस तरह समझिए, जमींदार की कुछ जमीनें दे दी गई और जमीन देने के बाद क्या कहा गया कि तुम वहां खेती करो, रेवेन्यू वसूलो, जो खर्चा है अपना निकालो, बाकी सर हमारे यहाँ जमा करवा दो, जमींदारी फ्यूडल लॉर्ड्स। तो Akbar ने उसको एक नया नाम, जब हम पढ़ेंगे Akbar के एडमिनिस्ट्रेशन में या Akbar के रिफॉर्म में, तो इसने उस जमींदारी सिस्टम को जागीरदारी सिस्टम में कन्वर्ट किया था। क्या कहा जाता था? जागीरदार कहा जाता था। या फिर बाद में हम देखेंगे कि उसको इसने मनसबदार बनाया। क्या बनाया? मनसबदार। तो जागीरदार पुराना वर्ड था Akbar के टाइम पर, फिर वो फ्यूडल लॉर्ड्स किसमें बन गए, मनसब में बन गए। तो ये चीजें तो आपको पता ही है, वो फ्यूडल लॉर्ड्स वाला सिस्टम है। तो बिहार में थोड़ी सी जमीन दे दी एरिया कि तुम वहां रहो, क्योंकि शेरशाह सूरी का जन्म कहाँ था, बिहार का ही था, सासाराम का। तो उसी सासाराम के आसपास का एरिया इसको दे दिया गया, खुश रहोगे। लेकिन बाद में इसने कुछ क्या कहते हैं लोगों को इकट्ठा करके फिर से इसने कॉन्स्पिरेसी करने की कोशिश की, तो इसको फिर वहां से जागीरदारी से भी इसको हटा दिया गया। नेक्स्ट लिखिएगा, इन 1557। देखिए इन पॉइंट्स को आप शॉर्ट नोट में अगर लिखना चाहोगे तो आपको क्या लिखना होगा, 1556 second battle of Panipat, Bairam Khan versus Hemu Vikramaditya, और ब्रैकेट में लिखोगे हेमू के या Akbar वर्सेज मोहम्मद शाह अब्दाली, और Akbar नीचे लिखोगे बैरम खां और मोहम्मद शाह अब्दाली के नीचे लिखिएगा हेमू विक्रमादित्य। ये के बाद दूसरा नंबर लिखेंगे 1557 Sikandar Shah Suri removed from Delhi sent to Bihar, बात खत्म। ऐसे शॉर्ट नोट बनाइएगा, पूरा ये लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ नेक्स्ट लिखिए इन 1557, और अगर छोड़ भी दीजिएगा इन पॉइंट को शॉर्ट नोट में तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, इसको कहानी रूप में याद कीजिए, लेकिन हाँ लिख देंगे तो बस ऐसे लिखिए 1556 second battle of Panipat, 1557 Sikandar Shah Suri removed from Delhi, 1557 दूसरा एक था अनदर अफगान, अफगान प्रिटेंडर कौन है, Mohammad Adil, Mohammad Adil was also killed, ठीक। तो ये बंगाल वाला आदिल, ठीक है ना, उसकी भी हत्या कर दी गई। ये सब बैरम खां कर रहा है, Akbar कुछ नहीं कर रहा है अभी, ये सब कुछ कौन कर रहा है, बैरम खां कर रहा है। नेक्स्ट लिखिएगा the third pretender, यानी जो भी दिल्ली के में उनके मतलब कहा जा सकता है कि दिल्ली के अधिकार को जता सकते हैं कि हम दिल्ली के सुल्तान बनेंगे, इस अधिकार को रखने वाले जितने लोग थे सबको रास्ते से हटाओ, तभी तो होगा कि भाई अब कोई बचा ही नहीं, Akbar ही बचा तो Akbar ही सुल्तान बना रहेगा, कोई विरोध नहीं उठना चाहिए। तो पहले सिकंदर शाह सूरी को हटाया बैटल के बाद, उसके बाद मोहम्मद आदिल को हटाया, और तीसरा प्रिटेंडर एक और था, लिखिए इब्राहिम। इब्राहिम, अब इसके बारे में आप थोड़ा सा पीछे जाए तो आपको दिखेगा इब्राहिम के बारे में मैंने लिखवा रखा है। Ibrahim had to flee and take, had to flee मतलब भागना, उड़ गया, हैड टू फ्ली भाग गया, एंड टेक रिफ्यूजी इन उड़ीसा। ये भी, ये भी अपने आप को दिल्ली सल्तनत का एक उम्मीदवार कैंडिडेट मानता था, लेकिन जब देखा कि मोहम्मद आदिल की हत्या कर दी गई तो ये वहां से <coughs> सॉरी भाग <coughs> अपनी जान बचा के भागा उड़ीसा बचने के लिए। तो नेक्स्ट लिखिएगा, लिखिए सो सॉरी लिखिए so within two years, so within two years of the second battle of the second battle of Panipat, second battle of Panipat, Akbar's sovereignty, Akbar's sovereignty over Delhi was confirmed. यानी कि दिल्ली का कोई वारिस उसने या दिल्ली को क्लेम करने वाला किसी को छोड़ा ही नहीं बैरम खान ने। जैसे ही सेकंड बैटल ऑफ पानीपत जीता वैसे ही उसने दिल्ली पर अपने अपने उम्मीदवार जिस जो जिसको जिसको अपनी उम्मीदवारी पेश करनी थी सबको उसने हटा दिया। शेरशाह सूरी के वंशज सिकंदर सूरी, इधर मोहम्मद आ, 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 मोहम्मद आ, मोहम्मद आदिल को, उधर इब्राहिम, सबको हटा दिया। अब कोई बचा ही नहीं ऐसा जो दिल्ली पर अपना क्या कर सके, हक जमा सके। और एक बार दिल्ली को बाबर जीत चुका था, बाबर का बेटा सुल्तान, सुल्तान Humayun, Humayun का बेटा Akbar. तो अब अगर वंशा वंशावली देखी जाए तो कौन, Akbar बचा। तो अल्टीमेटली अब दिल्ली की गद्दी किसको मिलेगी, Akbar को मिलेगी। हर कंटेंडर को, हर कंपटीटर को रास्ते से हटा दिया गया।
और इसके हटाने के बाद क्या होता है, अंत में बैरम खां को Akbar हटा देता है। तो बैरम खां की कहानी यहीं तक है। है तो सब कुछ कर रहा है Akbar के लिए बैरम खां, लेकिन Akbar के अंडर पड़ेंगे क्योंकि सुल्तान Akbar है, लेकिन काम कौन कर रहा है, बैरम खां। तो Bairam Khan second battle of Panipat कर रहा है, बैरम खां सिकंदर शाह सूरी को हटा रहा है रास्ते से, बैरम खां मोहम्मद आदिल को हटा रहा है, बैरम खां इब्राहिम को रास्ते से हटा रहा है, और Akbar का सुल्तान बनने का रास्ता हंड्रेड परसेंट हर एक कंप्यूटर को हटाकर Clear कर दिया। और इस तरह से अब Akbar एक निर्विरोध सुल्तान के रूप में दिल्ली में काबिज हो गया। और फिर अब आता है फिफ्टीन सिक्सटी। फिफ्टीन सिक्सटी में Akbar बैरम खां को कहता है कि आप जाइए कहाँ, हज पर। बैरम खां रिवोल्ट कर देते हैं। Akbar उनके रिवोल्यूशन, रिवोल्ट को क्या करता है, रिवेलियन को सप्रेस करता है और फिर से उनको आदेश देता है कि आप जाइए हज को, और फिर बैरम खां की डेथ हो जाती है। अब इसके बाद यहां से फिफ्टीन सिक्सटी वन से क्या होगा, सब कुछ Akbar के हाथ में। अब सारे डिसीजन कौन ले रहेगा, Akbar लेगा। तो इसको अब हम लोग यहां से स्टार्ट करेंगे, Akbar के टाइम के साथ सारी कहानी। ठीक है, अभी तक जो कुछ हो रहा था वो किसके आदेश पर, किसके अंडर हो रहा था, बैरम खां के आदेश पर, बैरम खां के अंडर हो रहा था। अब सब कुछ होगा Akbar के हाथ में। ठीक है, और सारे डिसीजन सब कुछ कौन लेगा, Akbar लेगा। फ्रंट पे कौन रहेगा, Akbar रहेगा। लेकिन ये मत सोचिए कि ये जो तीन चार साल का टाइम है इसमें कोई कुछ हुआ नहीं, बहुत बड़ा काम अब बैरम खां करके गया। क्या, बैटल जो जीता सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, और उसके बाद जितने कंटेंडर थे, प्रिटेंडर कंटेंडर, सबको हटा दिया रास्ते से, और Akbar के लिए एक हाईवे बनाकर गया, एक एक्सप्रेसवे बनाकर चला गया कि अब तुमको कोई नहीं यहाँ रोक सकेगा, तुम्हारा मतलब रेस में अब कोई है ही नहीं। इस तरह से बैरम खान ने सारी सिचुएशन बनाकर वो चला गया। ठीक है, तो अब हम लोग जो भी कंटेंट्स पढ़ेंगे, कॉन्क्वेस्ट पढ़ेंगे, कैंपेन पढ़ेंगे, वो सब किसके पढ़ेंगे, Akbar के पढ़ेंगे डायरेक्टली। ठीक है, तो चलते हैं अब नेक्स्ट। ठीक है।